गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपके सामने फिर से ऑनलाइन क्लास में अगले नेक्स्ट वीडियो में लेकर आए हैं जो कक्षा ग्यारह एवं नौ के लिए है। तो आप इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पर हम कोशिका के बारे में पहले बता चुके हैं कि कोशिका होता क्या है, इससे संबंधित कुछ पॉइंट भी बता चुके हैं। और हम कोशिका में पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर भी पढ़ चुके हैं। काफ़ी कुछ हम लोगों ने पढ़ा, उस कोशिकांग क्या होते हैं, कोशिकांग के कई उपनाम है, उसको भी पढ़ा। तो आज हम आपके सामने लेकर आए हैं जंतु कोशिका और पादप कोशिका का आकार किस तरीके से होता है। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ ये बता दें, ये किस क्लास के लिए है। ये कक्षा नौ एवं ग्यारह के लिए है। ये कक्षा नौ एवं ग्यारह के लिए किसके लिए है? कक्षा नौ एवं ग्यारह के लिए। इसको आप आसानी से पढ़ पाएंगे। तो ये देखिए, इसमें जो है ये किसी भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है, आगे आपको चल कर के पढ़ना ही पड़ेगा। तो आज हम इसके बारे में बता रहे हैं। यहाँ पर पार्ट फाइव या फोर्थ जो कुछ भी है, तो ये कक्षा नौ एवं ग्यारह के में के बारे में हम ये लेकर आए हैं कोशिका के बारे में। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर पादप कोशिका लिखा हुआ है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जंतु कोशिका। तो सबसे पहले देखिए पादप कोशिका कैसी होती है, आकार में खटकोड़ी होती है, जबकि जंतु कोशिका कैसी होती है, आयताकार होती है। अब पादप कोशिका में देखिए, ये हमने बताया था पादप कोशिका में मोटी कोशिका भित्ति पाई जाती है। देख रहे हैं यहाँ पर ये इतनी मोटी सी कोशिका भित्ति पाई जाती है, किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है, जो दृढ़ एवं मजबूत होती है, बहुत हार्ड होती है ना। तो जंतु जो पादप कोशिका है उसमें मोटी सेलुलोज की बनी कोशिका भित्ति पाई जाती है, जबकि इसमें देखिए आपको कहीं ऐसी कोई संरचना मिल रही है जिस तरीके से इसमें ऐसा कुछ नहीं। तो यहाँ पर देखिए ये पादप कोशिका है, पादप कोशिका के अंदर कौन कौन से कोशिकांग पाए जाते हैं इसके बारे में हम यहाँ बताने चल रहे हैं। तो आप देख रहे हैं इसका आकार कैसे है, खटकोड़ी है, इसके चारों तरफ से एक मोटा कवच या मतलब कि रक्षा करने वाला पादपों की भित्ति, यानी पादप कोशिका की रक्षा करने वाला एक मोटी दृढ़ कोशिका भित्ति पाई जाती है। ये तीन कोशिका भित्ति के तीन पार्ट होते हैं, प्राथमिक कोशिका भित्ति, द्वितीयक और तृतीयक। ये किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है, जो दृढ़ एवं क्या होती है, मजबूत होती है। उसके बाद हम चलते हैं इसके अंदर चलते हैं, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये कोशिका केंद्रक, ये क्या है, केंद्रक है। इसको जो हम अगर अलग बनाकर दिख के दिखाएं तो आपको इस तरीके से दिखेगा, ये इस तरीके से यहाँ बीच बीच में छिद्र होता है, ये केंद्रक यहाँ बीच बीच में क्या होता है, छिद्र होता है, और इसके ऊपर इस तरीके से करके कुछ संरचना मिल रही है, और इधर से भी। तो ये केंद्रक है, केंद्रक के कुल कितने भाग होते हैं, पांच। इसको हम क्या कहेंगे, केंद्रिका कहेंगे। और इसमें धागे के समान संरचनाएं पाई जाती हैं जिसको हम क्रोमेटिन धागे कहते हैं। तो केंद्रक के कितने भाग होते हैं, आपको अगर ये बीच वाली संरचना दिख रही हो यहाँ पर और जंतु कोशिका में, तो आपको ये दिख रहा होगा। तो अगर हम इसको अलग से बनाएं तो ये है केंद्रक। केंद्रक के कितने भाग होते हैं, पांच।
केंद्रक छिद्र हो गया, केंद्रक छिद्र, केंद्रक छिद्र। फिर उसके बाद आता, आ जाता है केंद्रक कला। केंद्रक को चारों तरफ से जो भित्ति घेरे होती है उसको हम केंद्रक कला कहते हैं, केंद्रक कला या केंद्रक झिल्ली भी कह सकते हैं, केंद्रक कला। फिर उसके बाद आ गया ये केंद्रिका है, केंद्रिका। फिर उसके बाद इसमें जो जाल के तरह समान संरचना उसको हम कहते हैं क्रोमेटिन धागे, क्रोमेटिन धागे, क्या बोलते हैं, क्रोमेटिन धागे। फिर इसमें द्रव होता है, लिक्विड कुछ भरा होता है, उसको हम केंद्रक द्रव बोलते हैं, केंद्रक द्रव बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, केंद्रक द्रव। तो ये बीच वाला भाग देखेंगे इसके, ये पूरा देखिए इसमें इसके अंदर केंद्रिका है, फिर इसके किनारे पर छोटे-छोटे छिद्र हैं उसको केंद्रक छिद्र कहते हैं। फिर केंद्रक को चारों तरफ से एक झिल्ली घेरे हुए है उसे हम केंद्रक कला कहते हैं। फिर इसमें एक बीच में सेंटर में एक केंद्रिका होती है, ठोस गेंद के समान संरचना, उसको हम केंद्रिका कहते हैं। इसमें धागे के समान जाल की तरह संरचना पाई जाती है उसे हम क्रोमेटिन धागे कहते हैं। वहाँ हमने अलग से इसीलिए बताया। और इसके चा मतलब केंद्रक के भित्ति, केंद्रक भित्ति पर या केंद्रक कला पर एक कुछ संरचनाएं मिलती है जिसको हम क्या कहते हैं, ई आर, इंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम कहते हैं। क्या कहते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। अगर हिंदी में कहें तो उसे अंतःप्रद्रव्ययी जालिका। उसके बाद इस ई आर पर कुछ दानेदार संरचनाएं पाई जाती हैं जिसको हम राइबोसोम नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं, राइबोसोम। आपको दिख रहा होगा ये कण के समान संरचनाएं, दानेदार संरचना, वो राइबोसोम है। इतना समझ में आ गया। अब इसके बाद यहाँ पर पादप कोशिका में देखिए ये दो खाली रिक्त स्थान पाया जा रहा है जिसको हमने बताया था रिक्तिकाएं। हमने ये कहा था कि पादप कोशिका में बड़ी बड़ी रिक्तिकाएं पाई जाती हैं जबकि जंतु कोशिका में ऐसी कोई संरचना नहीं मिलती है। तो रिक्त स्थान पादप कोशिका में दो बड़ी बड़ी सी खाली स्थान पाए जाते हैं और उसको हम रिक्तिकाएं कहते हैं। इसमें कुछ एंजाइम भरे होते हैं और कुछ कलर पदार्थ पौधों में फूलों में रंग प्रदान करने के लिए कुछ पिगमेंट होते हैं, वो चीज़ होता है। फिर इसके बाद ये वाली ऐसी संरचना जो इस तरीके से है इसको हम माइटोकॉन्ड्रिया कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, ये माइटोकॉन्ड्रिया, कुछ इस तरीके से संरचना, इसको माइटोकॉन्ड्रिया। फिर इसके बाद देखा जाए तो ये माइक्रोट्यूब्यूल है। क्या है ये, माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोट्यूब्यूल, माइक्रोट्यूब्यूल। फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ ऐसी संरचना है उसको हम राइबोसोम, देखिए इसमें एक से एक से अधिक माइटोकॉन्ड्रिया ये सब हो सकते हैं और राइबोसोम है ये। और उसके बाद यहाँ पर हरित लवक लिखा हुआ है, कोशिका भित्ति ये पूरा मिला करके। फिर ये देख रहे हैं आप, ये गाल्जी बॉडी है पूरा, ये हमने बताया केंद्रक। फिर उसके बाद इसके बाहर की जो कला है वो ई आर इंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। फिर खाली दो स्थान है उसको हमने रिक्तिकाएं नाम दिया। फिर कुछ दानेदार संरचनाएं विशेष मिलती हैं उसको हम राइबोसोम कहें।
फिर उसके बाद एक माइटोकॉन्ड्रिया होता है। तो ये सारा चीज़ देखिए इसमें भी और इसमें भी दोनों समान हैं, लेकिन हरित लवक पादप कोशिका में मिलता है, इसमें नहीं मिलता। और इसमें लाइसोसोम नहीं मिलता, पर इसमें लाइसोसोम मिलता है। इसमें जगह जगह क्या पाया जाता है? लाइसोसोम पाया जाता है। तो ये हमने पादप कोशिका और जंतु कोशिका में अंतर हम बता चुके थे। इसका चित्र के आधार पर देखें तो ऐसा था। तो एक बार फिर से देखते हैं, पादप कोशिका का आकार कैसा होता है? खटकोड़ी होता है। इसमें कुछ चित्र बनाए गए हैं, इसके अंदर जो भी अंग पाए जा रहे हैं उसे हम कोशिकांग कहते हैं। ये हरित लवक है, फिर उसके बाद कोशिका भित्ति, फिर उसके बाद गाल्जी बॉडी है, ये ये पूरा केंद्रक है। फिर उसके इसके में केंद्रक कला पर जो संरचना मिली उसको हम अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहते हैं। फिर इसके बाद ये दो खाली स्थान है, इसको हम रिक्तिकाएँ कह रहे हैं। और ये राइबोसोम, फिर इधर से भी माइटोकॉन्ड्रिया आप देख रहे हैं, इधर से भी माइटोकॉन्ड्रिया, सेम सेम वही चीज़ें हैं। तो कुछ पादप कोशिका में नहीं पाया जाता, कुछ जंतु कोशिका में नहीं पाया जाता। जैसे हमने बताया हरित लवक जंतु कोशिका में नहीं मिलता, अगर मिलता होता तो मानव भी क्या करता, अपने आप स्वयं भोजन बना लेता, ना स्कूल होता, ना आप यहाँ पढ़ने आते, ना विद्यार्थी होते, ना तो कोई टीचर होता। तो चलिए आज के लिए हम इतना ही, आगे अगले नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे।